3.6 विभिन कक्षाओं में इलेक्ट्रॉन कैसे वित्रित होते हैं? रदरफोर्ड द्वारा प्रस्तुत पर्माणू के नाभिके मॉडल ने पर्माणू में एक छोटे से नाभिक और उसके चारो और घूमने वाले इलेक्ट्रॉन के बारे में बताया पर इस मॉडल से यह इसपस्ट नहीं होता है कि यह इलेक्ट्रॉन पर्माणू में किस तरह से वित्रित हैं? इलेक्ट्रॉन में रिनावेश होता है तब क्या समानावेश वाले इलेक्ट्रॉन एक दूसरे को प्रतिकर्शित करते होंगे या आपस में टकरा जाते होंगे? आखिर परमानों के अंदर कैसी व्यवस्था है जो इन अव परमानों को व्यवस्थित करके रखती है निल्स बोर ने अपने सहयोगी बरी के साथ मिलकर प्रशनों से जूजते हुए इन इलेक्ट्रोनों के वितरण को स्पस्ट किया जिसे बोर बरी योजना के नाम से जाना जाता है बोर बरी योजना के अनुसार इलेक्ट्रोन नाभिक के चारो और उपस्थित कक्षा में चक्कर लगाते हैं और इन कक्षाओं को K, L, M, N इत्यादी के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है नाभिक के सबसे समीप वाली पहली कक्षा या कक्ष या कोश को K कहते हैं जबकि दूसरी कक्षा को L कहते हैं और इसी तरह अगली कक्षाओं को क्रमशह M, N से प्रदर्शित किया जाता है